नमस्कार बिहार तक देख रहे आप और आपके साथ मैं हूँ हर्शिता सिंग द्वारा आयोजी सिक्षक न्यूक्ति परिक्षा टीरी वन में उत्रीन होने के बाद विध्याले में फर्जी तरीके से बहाल एक सिक्षका को आज जाज के दौरान जिला सिक्षप अधिकारी के कारेले से पकड़ लिया गया है गिरफ्तार फर्जी सिक्षका का नाम नुमा चल रहे आधार वेरिफिकेशन के दौरान नाहीं उनका फोटो मिला और नाहीं आधार वेरिफिकेशन मैच होने पर संदेग हुआ लोगों को और उसके आधार पर इन्हें पकड़ा गया है बता दे कि नौकरी के दो महीने पूरे होने के बार जब वेरिफिकेशन का का काम जल रहा था तो जाज में यह पाया गया कि गिरफतार सिक्षकाँ का ना Foto मिल पा रहा है और न भी बाइयो मडिक जिसके शक्र की अधार पर ता English को गिरफतार चल रहा है और इसी दौरान सिक्षकों के नए नए कारणामे और फर्जी सिक्षक जो है वो पकड़े जा रहे हैं इस पूरे मामली पर मजिस्ट्रेट क्या कुछ बता रहे हैं एक बार आप सुनिए बायोमेट्रिक में इनकांगुठा मिला उसके आधार पर फर्जी के पाचानकी है जिला सिक्षा पदादिकारी के कार्याले में जो पर्जी सिक्षक जो भी है फेजवन के उनका वेरिफिकेशन चल रहा है उसमें हम पर्जीनु मजिस्ट्रेट है तो वहाँ जब मिलाया गया तो उनका ना तो तस्वीर मिल रहा था ना इविमेट्रिक मिल रहा था उसके आधार पर फर्जी के पाचानकी गई और हम लोग नगर थाना को सुपूर्ट करने है भगवानपूर ब्लॉक में दगनाथपूर प्रामरी स्कूल की सिक्षिका है तो स्कूल के प्रधान ने भी इस मामले को लेकर के बताया है और उन्होंने कहा कि विद्याले में योगदान करने के बाद पढ़ रहा रही थी और आज उसका वरिफिकेशन हो रहा था वरिफिकेशन के दौरान उनका जो बायो मेट्रिक है वो मैच नहीं हुआ जिसके बाद उनको हिरासत में लिया गया ह यह कैसे उजागर हुआ आज कैसे पता चला क्या जान करें लिया हम इंप्रेशन में फोटो जो आया ना तो इनका अलग फोटो उसमें दूसरा तो बिहार में BPSC द्वारा पहले चलन के सिक्षक न्यूक्टी में बहाल हुए करीब एक लाग सिक्षकों में कई फरजी तरीके से टीचर बन बैटे हैं लगतार इस बात की शिकायद सुनने को मिल रही थी जिसके बाद विभाक के अपर मुख्य सचीफ के के पाठक ने बड़ा आदेश जारी किया अब हर एक सिक्षक की ऐसी जाज करवाई जा रही है कि कोई फरजी सिक्षक काम नहीं कर पाए और देखे कि यह मुहीम रंग भी ला रही है बेवुसराय में BPSC परिक् किया रहा है कमेंट करके जरूर बताए और आपको बता दी कि यह खबर हम तक पहुंचाए थी बेगुसराय से हमारे समवताता सौरफ कुमार ने बिहार के तमाम खबरों के लिए बने रहे बिहार तक के साथ